हेलो फ्रेंड आप कैसे हैं आई उपच्छे होंगे हम भी अच्छे से हैं सो फ्रेंड आपने देखा आज गुनगुन का डूफ्ट भाई आया था और रादिका और गुनगुन का भाई और रादिका के पापा दोनों एक हो चुके हैं और समर के लिए प्लानिंग चल रही है कि समर के साथ क्या होनी चाहिए क्या करना चाहिए तो एक बात मैं बताना चाहती हूं समर के खिलाब जो भी कुछ कर रहा है तो रादिका के पापा तो ठीक है राइट बनता है उनकी सच्चाई है ऐसा होने चाहिए समर्ने गलत करा है और रादिका के पापा भी है जो उनकी बेटी है रादिका तो हर दुख सुख में वो उसकी माता पिता उसके साथ खड़े रहते हैं और गुझगुन के बेचारी क्या आठाओर तरस भी आता है उसकी परवार के तरफ से और एक तो उसकी फेमली वाले उसे कुछ समझते नहीं ही उपर से एक से बढ़के एक गलतिया करती तो उससे कब समझ जाएगा गब उसके घरवाले उसके साथ नहीं है उसके घरवाले उसके साथ नहीं है उसके भाई, बाप, मा कोई साथ नहीं देता है घर से निकाल दिया यहां तक उसके साथ में कुछ भी होता है तो जले पे नमक छिड़ाकने तो आ जाते है और मसीबत में उसके साथ देने वाला कोई नहीं रहता है उसका आशू साफ करने वाला कोई नहीं रहता है ऐसे मैं तो उसे सोचना चाहिए कि मेरे घरवाले मुझे कभी भी मतलब सपोर्ट नहीं करते हैं कभी भी नहीं मानते हैं तो मैं ऐसी बन के दिखाऊंँ ऐसी रहूं कि कभी उन लोगों के मुझे जरुवत ना पड़े और ओ लोग कभी हमें अच्छा मेरे बारे में नहीं सोच रहें तो बुरा भी कहने के लिए ना आए ऐसे मतलब इज़त से, सम्मान से, तरीके से रहती हो तो उन लोगों के मुझे ना ताला लग जाता लेकिन गुन-गुन भी इतनी हरामन थोड़ी है छोटी हरामन थोड़ी है, बहुत बड़ी वाली हरामन है कि ओ भी है तो अपने हरकतों से बाज नहीं आती है कभी भी अपने जिन्दगी के बारे में नहीं सोचती है कि मैं ये गल्ती कर रही हूँ, मेरे साथ में क्या होगा मेरे एक मुसीबत से निकल रही हूँ, दूसरे मुसीबत खड़ी कर ले रही हूँ दूसरे मुसीबत में जा के खड़ी हो जा रही हूँ फिर उससे कितना प्रोब्लम हो रही है कितना फेस करना पड़ रही है उसे है प्रोब्लम है जारा सभी घर में इसू हो जाता है जारा सभी लड़ाई जगड़े होती है तो इंसान एकदम पागल हो जाता है जब कभी लड़ाई जगड़े से छुटकरा मिलेगा कभ हमें सुकून मिलेगा कभी परवार में प्यार महबब से रहने को मिलेगा कभ मतलब हम सब मिलजूल के प्यार से रहेंगे कोई-कोई तरसता है साले हम तरसते हैं ये पताने कैसी लड़की है कि कभी भी ये कोशिस नहीं करती है कि मेरे वज़ा से परवार में खुशिया आ है कभी भी इसके वज़ा से हंगामाई होता है लड़ाई होता है कभी भी इसके वज़ा से प्रोब्लम क्रियेट होते रहता है और इसके भाई ऐसा भी नहीं होना चाहिए दोस्तों एक भाई है भाई का फर्ज निवाना चाहिए था माँ बाप इस से कितों नराज थे फिर भी भाई भाई मतलब एक पीट से आए हुए हैं दोनों एक माँ के पेड़ से पैदा हुए हुए है तो उसे कभी भी तरस नहीं आता है कि आज मेरी बेहन कितनी बहग गई है कितनी गलत रास्ते पर चल रही है और उसे समालने वाला कोई नहीं है और मैं उसे जैसे भी हो प्यार से और प्यार से हम जिससे उसे समाल ले उसको मतलब सही रास्ते पर चलाएं कभी भी सपोर्ट नहीं करता है ऐसा तो कनस मामा भी नहीं थे कनस मामा कैसे भी बढ़के यह है समर के रियो सोरी गाईस यह गुनगुन का भाई ऐसी ऐसी बत्तमीजी बाते कर जाता है वो कैसी बरदास करती है वो खुल के बता भी न रही है सारे पबलिक का भी इंतिजार है कि हाँ वो किसका बच्चा है उसका भाई कितनी बड़ी ताना दे जा रही है कि इस बच्चे को बाप को पता ही नहीं है किसका है एक भाई एक और बाप ऐसी बाते बोल जाए तो कैसे लगेगा वो तो सरम से इंसान मर जाना पसंद करेगा मगर जिन्दगी में रहना पसंद नहीं करेगा और गुनगुन के हिम्मत को दाथ देना पड़ेगा कि गुनगुन कितनी बरदास करती है कैसे इतने इतने बाते को फैस करती है इतने बाते सुन जाती है और उसके अंदर इतने सहन सकती है कि उसे कोई फरक नहीं पड़ता है इन सब बातों तो आप पता नहीं किया होगा उसके साथ क्या नहीं होगा अभी तो रादिका के पापा भी तो चुपनी बैठेंगे डिवोस भी तो नहीं दे सकता डिवोस भी दे देगा तो फस जाएगा और ना चाहते हुग भी ओ नहीं दे सकता वो तो चाहिए रहा कि छुटकारा मिल जा गुनगुन के साथ रहें और गुनगुन और समर तो कभी छुटने वाले नहीं है और रादिका के पापा भी डिवोस मांग तो रहे हैं मगर वह ऐसे छोड़ेंगे नहीं क्या दोस्तों आप लोगों को लगता है कि ऐसे छोड़ेंगे और उसे पता है कि हम डिवोस दे दूंगा तो मैं फस जाओंगा वो और एकदम से फस चुका गुनगुन का पापा गुनगुन का ममी पापा नहीं है कि इतनी असानी से गुनगुन का जिन्दगी खराब हो गया और ओचोड़ दिये लो और उसने साधी कर लि होगा सरमाना चाहिए जब दूसरे साधी होता है ना दुसरे साधी का थपा लगता है तो तो दुनिया वाला अच्छा नहीं कहता है और ऴिक्ता साधी काई से क्रेंख फेंस कर रहे हैं आब होगी तो चोऊथे साधी होगी हर कोई कमेंड में भी कह रहे ह Bossief करते हैं फिर मिलते हैं कोई नहीं नेक्स वीडियो में देखते हैं जब तक क्या होता है फिर हम बताने को कोशिश करेंगे और अपने तरीके से अपने अंदाज में हमारे राय क्या है और आप लोग सपोर्ट करते रहें